गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इससे पहले जो मैंने वीडियो बनाई थी जीएल कॉम्बिनेशन के बारे में, और ये वीडियो है मेरा पार्ट टू, जहां पर मैं आपको बताऊंगा सीवीसी ट्रिक कि कैसे अगर आप 10 या फिर 20 जीएल टीम बनाते हो तो सीवीसी कॉम्बिनेशन कैसे होगा, कैसे आप बेस्ट सीवीसी कॉम्बिनेशन ट्राई कर सकते हो, ये सारी चीज़ें बताएंगे और बहुत ही आसान तरीके से बताएंगे कि आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ सके कि कैसे आपको सीवीसी पिक करना है grand league के लिए। और जो मैंने पहली जो पार्ट, मेरा जो पहला पार्ट था जहाँ पर मैंने आपको बताया था कि 10 से 20 जीएल टीम का कॉम्बिनेशन कैसे बना सकते हो, उस पर आप लोगों का काफ़ी अच्छा फीडबैक मिला, उससे आपको काफ़ी अच्छा रिस्पांस भी मिल रहा है। ये चीज़ें मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है क्योंकि आप लोग मुझे लगातार व्हाट्सएप पे मैसेज कर रहे हो और जिनके कुछ क्वेरीज है, जिनके कुछ क्वेश्चन है, वो भी मुझे मैसेज कर रहे हैं। देखो हर किसी के हो सकता है मैं मैसेज ना ले पाऊँ, बट जिनके पॉसिबल हो पाते हैं मैं उनको रिप्लाई भी करता हूँ व्हाट्सएप पे। जिनके कुछ भी थोड़े से भी डाउट हो तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। देखो मेरा नंबर आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से जाकर ज्वाइन कर लेना टेलीग्राम चैनल को, जहाँ पर मैं आपको सारे मैचेस के टी टेन हो, टी ट्वेंटी हो, ओ डी आई हो, सबके फाइनल टीम देता हूँ। ठीक है, तो टेलीग्राम चैनल वैसे भी आपको ज्वाइन कर लेना, बाकी अगर व्हाट्सअप पे आपको कांटेक्ट करना है तो टेलीग्राम पे आपको मेरा नंबर मिल जाएगा। ठीक है, देखो पहले वीडियो पे काफ़ी अच्छा आपको रिस्पांस मिला, काफ़ी अच्छा आप लोग कॉम्बिनेशन बना रहे हो, उससे grand league भी विन कर रहे हो, बट लोगों को थोड़ा सा डाउट रह गया फिर भी सीवीसी को लेकर कि कैसे आप बेस्ट सीवीसी बना सकते हो। ठीक है, तो इस वीडियो में आपको पार्ट टू में यही बताने वाला हूँ कि बेस्ट सीवीसी कॉम्बिनेशन आप कैसे तैयार कर सकते हो अगर आप 10 या फिर 10 से ज़्यादा जीएल टीम बनाते हो तो। और अगर जो लोग नए हैं जिन्होंने Part 1 की वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का भी लिंक है, वहाँ से जाकर आप पहले इसे देख लो। ठीक है, क्योंकि अगर आप Part 1 देखते हो तभी आपके लिए पार्ट टू भी हेल्पफुल होगा। ठीक है, क्योंकि पहले जीएल कॉम्बिनेशन समझ लो कैसे बनाना है आपको grand league के अंदर, उसके बाद आप समझ लो कि we vice captain का कॉम्बिनेशन कैसे बनाना है आपको। ठीक है, तो चलो यहाँ पर पार्ट टू हम स्टार्ट करते हैं, सीवीसी ट्रिक कंटिन्यू। देखो पहले पार्ट में मैंने जब आपको जीएल कॉम्बिनेशन बताया था कि आपको जब आप 10 या फिर 20 जीएल टीम कॉम्बिनेशन बनाते हो कैसे बनाते हो, उसके लिए ना तो मैंने आपको बताया था कि प्लेयर रिकॉर्ड की ज़रूरत है, ना तो पिच रिपोर्ट की ज़रूरत है, किसी भी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं होती है जब आप 10 से 20 जीएल टीम बनाते हो कॉम्बिनेशन से अगर बनाते हो तो। ठीक है, किसी भी चीज़ को कोई ज़रूरत नहीं होती, बस आपके पास कॉम्बिनेशन होना चाहिए। ठीक है, अब देखो यहाँ पर जो सीवीसी है, सीवीसी बनाने के लिए जो वाइस कैप्टन आप सेलेक्ट करते हो जीएल टीम के लिए, तो यहाँ पर आपके पास टीम रिकॉर्ड होना चाहिए और पिच रिपोर्ट होना चाहिए वाइस कैप्टन और कैप्टन के लिए। ठीक है, जब आप सेलेक्ट करते हो तो यहाँ पर मैं आपको कुछ भी ऐसा नहीं बताने वाला हूँ जिससे लगे कि अरे यार अब मैं इसे कहाँ से पता करूँगा, इसे कैसे सर्च करूँगा। सब कुछ बहुत ही आसान तरीके से समझाने वाला हूँ जिससे कि सब कुछ आपको ईजी तरीके से समझ में आने वाला है। कुछ भी यहाँ पर आपको ऐसा कुछ भी हार्ड नहीं होगा कि आपको लगेगा कि ये तो मुझे मालूम ही नहीं है। ठीक है ना, तो देखो, सबसे पहले आपके पास टीम रिकॉर्ड होना चाहिए और एक पिच रिपोर्ट, जिस भी टीम मतलब जिस भी जो भी मैच हो रही है कैसी पिच पे हो रही है, बॉलिंग पिच है या बैटिंग। और ये बहुत ही ईजी आप मालूम कर सकते हो गूगल पे या फिर आप बहुत सारे एप्लीकेशन है जहाँ पर आपको पहले से बता दी जाती है कि ये जो पिच है बॉलिंग पिच है, बैटिंग पिच है या फिर बैलेंस पिच है, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए उतना टेंशन है नहीं, तो बहुत दोनों ईजी चीज़ें हैं। अब टीम रिकॉर्ड, टीम रिकॉर्ड में बस सिर्फ ये है कि आपको पता कर लेना है जिन दो टीम के बीच में मैच हो रही है, ठीक है, कैसी टीम है। अगर एक टीम स्ट्रांग है, एक टीम वीक है, क्योंकि जब भी अब मान लो जैसे इंडिया ऑस्ट्रेलिया की मैच हो रही है, सॉरी इंडिया और वेस्ट इंडीज़ के भी मैच चल रही है या फिर हो रही है, ठीक है, ये दोनों टीम में से आप सब जानते हो कि इंडिया की टीम ज़्यादा स्ट्रांग है अगर कंपेयर करें वेस्ट इंडीज़ की टीम से तो, ठीक है। तो इंडिया की टीम स्ट्रांग हो गई और एक टीम वीक हो गई वेस्ट इंडीज़ की टीम, ठीक है। तो ये टीम रिकॉर्ड, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा डीप एनालिसिस चाहिए, बस आपको मालूम होना चाहिए जो दो टीमों के बीच में मैच हो रही है वो दोनों टीम कैसी हैं। अभी जैसे इंडिया ऑस्ट्रेलिया की बात हो गई तो दोनों टीम वीक है, लेकिन अगर इंडिया वेस्ट इंडीज़ की बात हो गई तो इंडिया स्ट्रॉन्ग है और वेस्ट इंडीज़ आपके वीक है, ठीक है। तो ऐसे आपको बस यहाँ पर टीम रिकॉर्ड पता कर लेना और पिच रिकॉर्ड, बस दो ही चीज़ आपको चाहिए, टीम रिकॉर्ड और पिच रिकॉर्ड, उससे ज़्यादा आपको कुछ भी नहीं चाहिए, ठीक है। और ये दो चीज़ें जैसे आपको मालूम चल जाता है तो बस इससे आगे का अब हम प्रोसीजर कंटिन्यू करते हैं। देखो आपको मालूम चल गया कि टीम रिकॉर्ड कैसा है। अब आपको यहाँ पर देखो क्या करना है, अगर जो दो टीमों के बीच में मैच हो रही है और एक टीम स्ट्रॉन्ग है और दूसरी टीम वीक है, तो आपको जो सीबीसी है वो हमेशा पिक करना है स्ट्रॉन्ग टीम से, ठीक है, ना कि वीक टीम से। वीक टीम से कभी भी आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पिक करके अपनी टीम को ख़राब नहीं करना है Grand League के अंदर। तो कैप्टन वाइस कैप्टन हमेशा आपका स्ट्रॉन्ग टीम से होना चाहिए, ये पहली कंडीशन है, ठीक है। दूसरा कैप्टन है, दूसरा जो कंडीशन है वाइस कैप्टन कैप्टन के लिए, अगर दोनों टीम आपको लगता है स्ट्रॉन्ग है, जैसे कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में मैच हो रही है और दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है, तो आपको जो सीबीसी पिक करना है दोनों टीम से इक्वल करना है। जैसे कि अगर आप इंडिया की टीम से बैट्समैन या फिर बॉलर्स को पिक कर रहे हो कैप्टन वाइस कैप्टन, तो आपको ऑस्ट्रेलिया की टीम से भी कैप्टन वाइस कैप्टन पिक करना होगा बॉलिंग और बैटिंग साइड से, क्योंकि दोनों टीम इक्वल है, दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है। लेकिन कैसे पिक करना है यही चीज़ें मैं आपको आगे बताऊंगा, ऊपर से ऊपर से मैं आपको यहाँ पर सब कुछ समझा दूंगा अच्छे से, बहुत ही आसान तरीके से समझाने वाला हूँ, इससे आसान तरीका आपको कहीं भी नहीं मिलेगा समझने के लिए। और जो तीसरा कंडीशन है, बहुत सारे ऐसे टीम होते हैं जो वीक होते हैं, तो अगर आपको लगता है दो ऐसे टीम के बीच में मैच हो रही है जो दोनों वीक हैं, तो सीबीसी जो पिक करना है आपको ऑलवेज पिक करना है ऑलराउंडर सेक्शन से। अब कैसे ऑलराउंडर को पिक करना है वो मैं आपको आगे बताऊँगा, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें आप समझ गए हैं, और अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, कोशिश करेंगे रिप्लाई करने की, ठीक है।
चलिए तो पहली चीज़ समझते हैं कि अगर एक टीम स्ट्रॉन्ग और एक टीम वीक है तो जो तो जो कैप्टन और वाइस कैप्टन है स्ट्रॉन्ग टीम से कैसे पिक करेंगे, ये चीज़ें हम पहले समझ लेते हैं। तो देखो, मान लो कि स्ट्रॉन्ग टीम है और वीक टीम है, तो मैंने एक चीज़ तो क्लियर कर दिया है कि स्ट्रॉन्ग वीक टीम से तो आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पिक करना ही नहीं है। तो बच गया सिर्फ एक स्ट्रॉन्ग टीम। तो स्ट्रॉन्ग टीम से किस कंडीशन में किसे पिक करना है, बॉलर्स को पिक करना है या फिर बैट्समैन को पिक करना है, ठीक है। तो पहले यहाँ पे कंडीशन पे समझ लेते हैं। तो स्ट्रॉन्ग टीम से कैसे आप कैप्टन वाइस कैप्टन पिक करोगे। देखो सपोज मान लो ये टीम स्ट्रॉन्ग है, टीम ए है, और हमें पिक करना है। अब तो टीम बी को भूल जाते हैं क्योंकि यहाँ से तो हमें कैप्टन वाइस कैप्टन पिक करना ही नहीं है। तो एक वीक टीम तो वैसे ही हट गई, टीम है जो कि स्ट्रॉन्ग है, तो यहाँ से देखो कैप्टन कैसे पिक करना है। अगर ये टीम टीम ए जो कि स्ट्रॉन्ग है और ये पहले बैटिंग कर रही है, तो इसके टॉप फोर के चार बैट्समैन को आपको कैप्टन पिक करने हैं, कैप्टन बना लेने हैं टॉप फोर के सारे बैट्समैन को, क्योंकि इससे ज़्यादा नीचे ये बैटिंग ऑर्डर आने वाली नहीं है, ठीक है। अगर हो सकता है ये फ्लॉप हो जाए, ये फ्लॉप हो जाए, लेकिन यहाँ तक इससे ज़्यादा नीचे बहुत ही रेयर, सिर्फ एक परसेंट चांसेस होते हैं कि वीक टीम के अगेंस्ट ये जाएगी, ठीक है। तो अगर आपको ऐसा लगता है तो आप टॉप फाइव तक ई तक ले सकते हो, कैप्टन बना सकते हो, ठीक है। मैं एक आपको ऐसे एग्जांपल दे रहा हूँ, बाकी टॉप फोर आपके लिए काफ़ी है, ए बी सी डी, ये चार प्लेयर को आपको कैप्टन पिक कर लेना है स्ट्रॉन्ग टीम से, अगर ये टीम पहले बैटिंग कर रही है तो, ठीक है। अब वाइस कैप्टन किसे पिक करना है ये भी मैं आपको समझाता रहा हूँ। पहले ये तो होगी पहली कंडीशन, अगर ये पहले बैटिंग कर रही है, अगर ये पहले बॉलिंग कर रही है, ठीक है, तो यहाँ पर टॉप फोर के आपको ऐसे बॉलर्स यहाँ पर ध्यान रखना है, आपको ऐसे बॉलर पिक करने पहले तो ये देख लेना है कि पिच कैसी है। अगर बैटिंग पिच है तो सिर्फ ऑलराउंडर को पिक कर लेना है, ठीक है, स्ट्रॉन्ग टीम से ऑलराउंडर से ऐसे ऐसे बॉलर्स या फिर ऑलराउंडर को पिक करना है जो एक तो कंप्लीट ओवर बॉलिंग करें, जो कि आपको पिछले मैच का डेटा देखकर पता चल जाएगा। जैसे मान लो बैट्समैन एफ है, ये काफ़ी अच्छी बैटिंग भी करता है और कंप्लीट ओवर बॉलिंग करता है, तो आप इनको कैप्टन पिक कर लो। और फिर भी अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आ रहा है तो आप जब भी आप किसी भी ऐप के अंदर जब टीम बनाते हो, फिर कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए जब आप सेलेक्ट करते हो तो कुछ इसी तरह का फॉर्मेट खुलता है। इधर साइड में प्लेयर होते हैं और इधर आपके सीबीसी के सिलेक्शन परसेंटेज दिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ से भी आपको हेल्प मिल जाता है। तो यहाँ से आप देखो, अगर आप बॉलर्स पिक करना चाहते हो कैप्टन और वाइस कैप्टन, तो यहाँ पे देखो सिलेक्शन से या परसेंटेज से आप पिक कर सकते हो। आपको जो भी लग रहा है बॉलर्स जिनके सिलेक्शन परसेंटेज ज़्यादा है उनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हो, ठीक है। ये चीज़ें ध्यान रखना आप, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है और इस तरीके से आप कैप्टन वाइस कैप्टन पिक कर सकते हो। तो देखो मैंने यहाँ पे एक चीज़ क्लियर कर दिया कि अगर एक टीम स्ट्रांग होती है और एक टीम वीक होती है तो कैसे आपको पिक करना है। मैंने आपको बता दिया यहाँ पे कि यहाँ पे क्लियरली आपको टॉप फोर के चार बैट्समैन को कैप्टन बना लेने हैं और यहाँ पर नीचे से वाइस कैप्टन, इसको जिनके सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी अच्छे होते हैं बैटिंग और ऑलराउंडर से, उनको आपको वाइस कैप्टन बना देना है। बहुत सिंपल तरीका है, ठीक है। ये चीज़ें ध्यान रख सकते हो, या फिर दूसरा तरीका इस तरीके से भी वाइस कैप्टन बना सकते हो। अगर आपको लगता है ये जो पिच है स्पिनर्स को काफ़ी अच्छा हेल्प मिल रहा है और ये स्पिनर है, ये स्पिनर है, ये स्पिनर है गेंदबाज, तो इन सबको आपको वाइस कैप्टन बना देना है पिच के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो, ठीक है। दो चीज़ों से आप वाइस कैप्टन सेलेक्ट कर सकते हो, या तो अगर आपको आसान चाहिए तो आप ऐसे कर सकते हो सिलेक्शन परसेंटेज को देखकर 45%, 18%, 25%, 15% ऐसे, या फिर आप पिच रिपोर्ट देख लो कि पिच रिपोर्ट क्या कहता है। अगर पिच कहता है कि स्पिनर्स को बहुत हेल्प मिलेगा तो सारे स्पिनर्स को यहाँ पर आप बना लो वाइस कैप्टन, और अगर फास्टर के लिए पिच है तो आप सारे फास्ट बॉलर को वाइस कैप्टन बना लो, ठीक है। ये चीज़ें क्लियर हैं आपको, यहाँ पर कोई डाउट होनी नहीं चाहिए मुझे जहाँ तक लग रहा है। अगर वहीं हम बात करें बोथ टीम स्ट्रॉन्ग, अगर दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है, जैसे इंडिया ऑस्ट्रेलिया की टीम है तो दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है। अब दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है तो दोनों टीमों से कैप्टन वाइस कैप्टन कैसे पिक करोगे आप, ये समझ लो। पहला चीज़, जब भी आपको कैप्टन वाइस कैप्टन पिक करना है और दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है तो पहले चीज़ आपको देख लेना है कि पिच कैसी है। अगर पिच बॉलिंग पिच है, बॉलिंग पिच है, और ये देख लेना है कि कैसे बॉलर्स को हेल्प मिल रही है। अगर स्पिनर्स को हेल्प मिलती है उस पिच पे तो सारे टॉप सारे स्पिनर्स को पिक कर लेने हैं। अगर आपको पता है कि ये स्पिनर्स है, ये स्पिनर है और ये जो ऑलराउंडर है ये भी स्पिन करता है, तो इसके सारे आपके, और बॉलिंग पिच है, ये चीज़ ध्यान रखना, बॉलिंग पिच भी है, और ये और स्पेशली यहाँ पर इस बॉलिंग पिच पर स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है, तो सारे स्पिनर्स को दोनों टीम से आपको कैप्टन बना लेना है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना है, कैप्टन सारे आपको बना लेना है और कुछ फास्ट बॉलर को भी आपको पिक कर लेना है कैप्टन में। अब वाइस कैप्टन किसे पिक करना है, तो वाइस कैप्टन आपको क्या करना है, क्योंकि ये बैटिंग पिच है नहीं बहुत अच्छा, ठीक है, हमें मालूम है, तो आपको ऑलराउंडर सेक्शन से पिक करना है। ये जो टॉप, ये जो थ्री ऑलराउंडर है, ये से आपको वाइस कैप्टन पिक करना है, क्योंकि इनके चांसेस बहुत ज़्यादा हाई हैं ये बैटिंग करने के, क्योंकि बैटिंग हो सकते हैं फ्लॉप हो जाए, और मोस्टली चांसेस होते हैं अगर बॉलिंग पिच है तो बैटिंग फ्लॉप होते हैं और ऑलराउंडर के ज़्यादा चांसेस होते हैं वहाँ पर चलने के। तो दोनों टीम से इस सेम चीज़ें आपको करनी है, ये एक टीम के लिए नहीं बता रहा हूँ मैं, ये दोनों टीमों पे करना है, क्योंकि दोनों टीम वैसे भी स्ट्रॉन्ग है और दोनों टीमों पे सेम रूल अप्लाई होगा। आप समझ गए होंगे। यहाँ पर एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ, अगर दोनों टीम स्ट्रॉन्ग है तो आपको देख लेना है कि पिच कैसी है, बॉलिंग पिच है, और अगर देखो बैटिंग पिच है, ये भी मैं बता दे रहा हूँ, बॉलिंग पिच के लिए मैंने बता दी। अगर ये बैटिंग पिच है, बॉलर बॉलर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प नहीं मिल रहा है, ठीक है, तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना, टॉप थ्री के सिर्फ टॉप थ्री के दोनों टीमों से बैट्समैन को कैप्टन पिक करने हैं, नीचे जाने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। टॉप थ्री के सारे आपको बैट्समैन को कैप्टन पिक कर लेना और वाइस कैप्टन सेम करना है आपको, या तो आप यहाँ पर टॉप के जो ऑलराउंडर है वो पिक कर लेना जो कि कंप्लीट ओवर बॉलर्स करें, ठीक है। और अगर थोड़ी सी भी यहाँ पर इस पिच पर फास्टर को अगर हेल्प मिल रही है या फिर आपको थोड़ा सा भी लग रहा है कि यहाँ पर स्पिनर्स को हेल्प मिलता है, चाहे वो दस परसेंट ही क्यों ना हो, ठीक है। या तो यहाँ पे दो चीज़ें आप कर सकते हो, या तो कैप्टन और वाइस कैप्टन इस इस तरीके से जा सकते हो, क्योंकि एक चीज़ तो क्लियर है कि यहाँ पर मोस्टली जो हेल्प मिलता है किसे मिलता है, बैट्समैन को मिलता है। तो आप एक ट्रिक तो ये कर सकते हो कि तीनों को कैप्टन बना लो, वाइस कैप्टन कहीं नीचे से बना लो किसी को भी, जो भी बॉलर्स को हेल्प मिल रहा है, ठीक है। या फिर दूसरा कंडीशन में ये भी कर सकते हो, उस कंडीशन में जब दोनों टीम स्ट्रांग हो, कैप्टन इसे बनाओ, कैप्टन इसे बनाओ, ये तो ठीक है, कैप्टन इसे बनाओ और वाइस कैप्टन इसे बनाओ, फिर वाइस कैप्टन इसे बनाओ, कैप्टन इसे बनाओ, ठीक है। सेम चीज़ तीसरे प्लेयर के साथ करो, कैप्टन इसे बनाओ, वाइस कैप्टन इसे बनाओ और इसे वाइस कैप्टन बनाओ और इसे कैप्टन बनाओ। तीन से चार प्लेयर में ये चीज़ें आपको रिवर्स करके करनी है, सिर्फ चार प्लेयर के अंदर। और आप बॉल नहीं, सिर्फ बैटिंग पीछे तभी ये करना है, कैप्टन और वाइस कैप्टन रिवर्स करके ऊपर से नीचे तक आना है टॉप फोर, टॉप फोर तक के बैट्समैन पे, ठीक है। क्योंकि आपको पता है बॉल बैटिंग पीछे बॉलर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी नहीं, ये कट जाते हैं आपके। ऑलराउंडर के कम चांसेज हैं आने के बैटिंग, ठीक है। अगर कोई ऑलराउंडर टॉप फोर में बैटिंग नहीं करता है तो, अगर कोई टॉप फोर में बैटिंग करता है तो आप बेशक उनको ले सकते हो, वो तो फिर कोई डाउट ही नहीं है, फिर तो वो आपके वैसे भी टॉप फोर में होने चाहिए क्योंकि ये टॉप फोर का रूल है। तो ये चीज़ें भी क्लियर हो गई होंगी यहाँ पर, जो जैसा कि मैंने आपको बता दिया, मैंने क्लियरली आपको बोला है। देखो डाउट होगा, कुछ भी डाउट हो आप हमें कमेंट करें, मैसेज करें, कोशिश करेंगे। देखो बहुत सारे लोग कहते हैं कि मैं उनको मैसेज नहीं करता हूँ जबकि मैंने बोला है वीडियो। देखो बिल्कुल करता हूँ, क्योंकि अगर आप सौ लोगों के मैसेज आ रहे हैं तो पॉसिबल नहीं हो पाता सबको देखना, फिर भी मैं कोशिश करता हूँ पचास से साठ मैसेज को हर दिन ले लेता हूँ, ठीक है ना। तो देखो ये दो तरीके मैंने यहाँ पर आपको बता दिए, एक टीम स्ट्रॉन्ग एक टीम वीक। अब जो लास्ट है बोथ टीम वीक, अगर दोनों टीम वीक है तो मैंने आपको बता दिया है क्लियरली कि आपको यहाँ पर सिर्फ ऑलराउंडर को पिक करना है। अब कैसे ऑलराउंडर को पिक करना है, बहुत ही आसान है। अगर दोनों टीम वीक है तो वैसे भी ज़्यादा चांसेज हैं इनके चलने के, ऑलराउंडर के। ऑलराउंडर आपको ऐसे पिक करने जिनके की कोशिश करना कि टॉप फोर में बैटिंग करता हो और साथ ही साथ कंप्लीट ओवर बॉलिंग भी करता हो, ठीक है। ऐसे ऑलराउंडर को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, बहुत सिर्फ ईजी तरीका है जब दोनों टीम वीक हो, ठीक है। टॉप फोर का ऑलराउंडर और कंप्लीट ओवर बॉलर्स बॉलिंग करता हो, ऐसे प्लेयर्स को आप पिक कर लो कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए, ठीक है। और मैंने आपको यहाँ पर यह भी बता दिया है पहले ट्रिक के लिए, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा यूज करना पड़ता है। और ये ठीक है, मैंने यहाँ पर आपको बता दिया पहले के लिए कि अगर एक टीम स्ट्रॉन्ग हो, जैसे कि मान लो अभी मैच चल रही है इंडिया वेस्ट इंडीज़ की, एक टीम वीक है और एक टीम स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, तो यहाँ पर आप क्या करोगे, यहाँ पर करोगे ऊपर के चार बैट्समैन को आप कैप्टन पिक कर दो, ठीक है। वाइस कैप्टन किसे पिक करना है, सिंपल मैंने बता दिया, अगर सिलेक्शन परसेंटेज पे जाना चाहते हो तो इन सारे को जिनके सिलेक्शन परसेंटेज ज़्यादा है इनको वाइस कैप्टन पिक कर लो, या फिर पिच रिपोर्ट के अकॉर्डिंग जा रहे हो तो पिच रिपोर्ट देख लो। अगर आपको लग रहा है कि स्पिनर पिच है, स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा हेल्प मिल रहा है और आपको पता है कि ये बॉलर स्पिनर है, ये स्पिनर है, ये स्पिनर ऑलराउंडर, ये स्पिनर है, तो इन सबको वाइस कैप्टन पिक कर लो आप। बहुत ही सिंपल है, कुछ नहीं करना है, बस ऐसी ही करनी है, ऐसी ही टीम बनती है Grand League की। बस थोड़ी सी पिच रिपोर्ट का मालूम होना चाहिए और टीम रिकॉर्ड मालूम होना चाहिए, और बहुत ही आसान तरीके से आप एक Grand League के लिए वाइस कैप्टन और कैप्टन पिक कर सकते हो, ठीक है। तो वीडियो देखो अच्छी लगी हो लाइक कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको सारे मैचेस की टीम मिलती है, टी टेन हो, टी ट्वेंटी हो, ओ डी आई हो, ठीक है। तो वीडियो अच्छी हो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।